चखोटिया में संपन्न हुई मैराथन रैली। चमोली के पंकज सिंह ने जीता पहला पुरस्कार। पंद्रह हजार रुपये नगद और ट्रॉफी के साथ हुए पुरस्कृत। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर अल्मोड़ा जिले के चौखुटिया के बाखली मैदान में मैराथन रैली संपन्न हुई। यह मैराथन रैली बाबा केदारनाथ एकेडमी द्वारा आयोजित की गई। इस मैराथन रैली में 14 किलोमीटर की मुख्य दौड़ में चमोली के पंकज सिंह ने पहला स्थान प्राप्त किया, जबकि पिथौरागढ़ के भावेश भट्ट दूसरे और रानीखेत के अभिषेक तिवारी तीसरे स्थान पर रहे। पाँच किलोमीटर की अंडर 10 से 16 वर्ष के बीच हुई रैली में नैनीताल के प्रकाश भट्ट पहले, पिथौरागढ़ के राहुल सिंह दूसरे और अल्मोड़ा के नीरज नेगी तीसरे स्थान पर रहे। पाँच किलोमीटर बालिका वर्ग में मिर्जापुर की तामशी सिंह पहले, पिथौरागढ़ की माया कुमारी दूसरे और हल्द्वानी की नेहा अधिकारी तीसरे स्थान पर रही। पाँच किलोमीटर की 40 से 60 वर्ग में अल्मोड़ा के राजेश जोशी पहले, अल्मोड़ा के ही सुंदर सिंह दूसरे और भिकियासैंण के महेंद्र सिंह बिष्ट तीसरे स्थान पर रहे। इस मैराथन में सबसे आकर्षण का केंद्र उनसठ वर्षीय चंदन सिंह किरौला और अट्ठावन वर्षीय गजेंद्र सिंह नेगी रहे, क्योंकि दौड़ में शामिल होने वाले ये दोनों व्यक्ति सबसे उम्र में अधिक बड़े थे। इस अवसर पर गजेंद्र सिंह नेगी ने कहा कि युवाओं की प्रेरणा देने के लिए और आर्मी के प्रति रुझान बढ़ाने के उद्देश्य से दौड़ में उन्होंने प्रतिभाग किया। बहरहाल पहली बार आयोजित इस मैराथन में युवाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कार्यक्रम का संचालन पुष्कर नेगी ने किया, जबकि केदारनाथ बाबा एकेडमी की ओर से दीपक नेगी, मदन नेगी, चेतना नेगी, ग्राम प्रधान कुमारी ज्योति, उमेश रावत, राजेंद्र कांडपाल, लोकेश जोशी, गोकुल कांडपाल, पवन तिवारी, चंद्रा कोहली, प्रकाश उपाध्याय, हरीश मैनाली सहित दर्जनों लोगों ने पूरे कार्यक्रम में सहयोग किया।